पलवल शहर में लूट पाट का एक लाइव वीडियो शोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है। शिकायत पर मामला तो दर्च कर लिया है लेकिन वारदात के तीन दिन बाद भी आरोपियों का कोई सुराग नहीं लगा पाई है। लिए आपे और पैसे बगारा उठा लिया प्यसके बाद वी उठाने के पार भी गोली और फायर करी अंबर वो मेरे लगबक कान पर सहर होते हुए गई सथ तो लगब वो गोली लगबक उसने मेरे सरपरवान ईक पोचिस करी थी पर मैने थोड़ा सार अटा लिया तो वो उप तो उसका जब गोली वगेरा वो लोड नी कर पाया तो दर के मारे दोनों भाग गए जिसमें से तीसरा बंदा उनके साथ त्यार था बाइक पर और जैसे बंदेवार दोनों बैठके निकल गया से वहां से मेरे स्टाफ उनके पीछे बागा दिंडा लेके इतने में वहां से सर क्या उनमें से किसी का नाम मालूम हुए है किसी का नाम मालूम नहीं हुआ है और लगबग उनमें तीन फायर सर अंदर करे थे और एक फायर उन्होंने मेरे स्टाफ पर बाहर कर आता हमला वर जो भी थे उनकी उमर कितनी होगी लगबग सर जब हाँ जैसे हमने देखा है जैसे बता रहे हैं तो बाहर वाली के पास में भी था यहां जुकपक्स रेस्टोरेंट है उस पे कोई जो अपना पै दिखा कि गोड़ी चला कि और कैश वगरा लेगे जिसमें तीन ने जो अन्ना पता करा तो तीन विड़के आये हैं और दो के पास वो अंदर आये हैं रे कि अधियार के साथ ते दोनों और एक ने आ के काउंटर पर फायर किया है किने रूपे उन्हें लूटे हो जो सिकायत कुर्ता लगबक हुने तीन फायर सर अंदर करें थे और एंवे फायर नहीं मेरे स्टाफ पर बार गार आथा सर रहा सर अंला वर जो भी थे उनकी उमर कि सकत्वार तर का जो दौनों के और उनके सार हत्यार और वो कटा था बहुत के पास जैसे बता और केश वगरा ले गए जिसमें तीन ने जो अन्हा पता करा तो तीन लिड़के आये हैं और दो के पास वो अंदर आये हैं रेस्टोरेंट में और उन्होंने अथियार के साथ थे दोनौर एक ने आके काउंटर पे फायर किया है कितने रूपे उन्होंने लूटे हों जो सिका कि अधार पर क्या को आरूपी के तलाश की जारी है सीचिटी फूटेज के आधार पर हम उनको इडेंटिफाइग करने का करने की कोशिश कर रहे हैं और एक दो जग है हमने जिन पर शक था उन पर उनसे पुस्ताज भी की है और इस उसमें हमारी आल्रेडी टीम है वो रेड क्या उसके लिए कोई टीम गठित की है इस मामले के लिए इस मामले के लिए तो हमने टीम गठित की है आयो के साथ अटेच की है टीम है और उनको जल्दी हम पकड़ लें खबरों की विस्तार से जानकारी के लिए सस्क्राइब करें हमारा चैनल और क्लिक करें बेल आइकन पर ताकि कोई भी खबर आपसे अच्छोती ना रह सके